कभी ना कभी I am sure कि आपको ऐसा ही स्थिति महसूस हुई होगी कि आप कहीं बैठे हुए हैं और एकदम से खड़े होते हैं तो क्या होता है कि एकदम चक्कर आ जाते हैं, तारे दिखने लगते हैं। या समझिए आप शेविंग कर रहे हैं और शेविंग करते करते एकदम सिर को ऊपर लिया, तब तारे दिखने लगते हैं आपको, या फिर समझिए चक्कर जैसा आने लगता है। या समझिए कोई सीढ़ी लगाई है आपने, कुछ कार्य करना है ऊपर, कोई बल्ब बदलना है, या समझिए कि कोई सीढ़ी लगा के ऊपर कुछ काम करना है और जैसे ही आप सिर ऊपर करते हैं तो आपको चक्कर जैसे आने लगते हैं, एकदम आप परेशानी हो जाती है। तो आप घबरा जाते हैं कि यार मेरे साथ ही ऐसा हो रहा है कि हर किसी के साथ होता है ऐसा। बहुत सारे लोग घबराने लगते हैं कि मुझे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। और आपके साथ भी ऐसा हो रहा है या हुआ है कभी और आप घबरा गए हैं तो आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपकी हेल्प करना चाहता हूँ। और आपको जानना है कि ऐसा क्यों होता है और क्या ये बहुत डेंजरस है आपके लिए, क्या आपको डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है। इन सब बातों के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो आपको एक ही चीज़ करना है, वो है मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है। और अभी तक आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो मेरा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए, हमारे बॉडी में ब्लड होता है और दिन भर जो है हार्ट ब्लड को पंप करता है, लेकिन जैसे आप नीचे बैठ गए, समझो मॉर्निंग वॉक करने गए आप, नीचे आपके जूते का फीता खुल गया है, शूलेस खुल गया है, आप ज़मीन पर बैठे और आपने वो शूलेस बांधा, उसके बाद एकदम झटके से आप उठ गए तो आपको वो चक्कर आया, तारे दिखने लगे। ये क्यों होता है? या मैंने दूसरा केस बताया, शेविंग करते हुए सिर एकदम ऊपर लिया तब चक्कर आ गया। कोई ऊपर आप चीज़ लगा रहे हैं, बल्ब वगैरह है, ऊपर कोई काम कर रहे हैं सीढ़ी पे चढ़ के तब हो गया। इसलिए होता है क्योंकि हमारा जो हमारी बॉडी है इसमें ब्लड पंप होता है और ब्लड का प्रेशर मेंटेन रहता है। मतलब अगर ये ब्लड का प्रेशर मेंटेन्ड न रहे तो फिर हाइपोटेंशन की प्रॉब्लम होती है, जो कि हाइपरटेंशन से जस्ट उल्टा होता है। हाइपरटेंशन का मतलब क्या है कि ब्लड प्रेशर का बॉडी में ज़्यादा हो जाना, जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा हो जाना। और हाइपोटेंशन का मतलब ब्लड प्रेशर का कम हो जाना। और हम जो आज बात कर रहे हैं ये ऑर्थोस्टैटिक या पोस्चरल हाइपोटेंशन है। ये बहुत डेंजरस नहीं है, इसके लिए हमें डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत नहीं है, पर हमें समझने की ज़रूरत है। एक्चुअली क्या होता है कि जब हम कहीं बैठे हुए हैं और एकदम खड़े हो जाते हैं या एकदम सिर को ऊपर करते हैं किसी भी कारण से, चाहे शेविंग कर रहे हो या बल्ब बदल रहे हो या जॉगिंग करते हुए शू लेस बांधने के बाद, तो हमारा बॉडी ये संकेत देता है कि ग्रेविटी के कारण ज़्यादा ब्लड हार्ट तक नहीं पहुंचता, क्योंकि हमने एकदम से किया है वो कार्य, एकदम से सिर को ऊपर किया है।
इसलिए क्या होता है फ्रेंड्स कि हमारे पाँव जो हैं वहाँ पर ज़्यादा ब्लड जमा हो जाता है और हार्ट को संकेत मिलता है कि ज़्यादा ब्लड पंप करना ऊपर की साइड। इस कारण से ये ऑर्थोस्टैटिक या पोस्चरल जो हाइपोटेंशन है, हाइपोटेंशन कुछ समय के लिए हो जाता है। तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, कोई इलाज की ज़रूरत नहीं है, दवाई की ज़रूरत नहीं है। पर इससे बचा कैसे जाए? बस ऐसे ही बच सकते हैं कि जब भी आपको सिर को ऊपर लेना है उसको एकदम से झटके से नहीं लेना है। आप देखिए, अगर आप शेविंग कर रहे हो और हर बार आप ऐसे करते हो और आपको हो रहा है, या फिर ऐसे करने में जब यहाँ के बाल आप निकाल रहे हैं ऐसे करते से आपके सिर में वो तारे दिखने लगे, या आप बल्ब बदलने ऐसे किया, तो आप धीरे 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 सिर को ऐसे करिए, प्रैक्टिस करिए। धीरे धीरे करेंगे तो ब्लड जो है पाँव से नीचे भाग से आपके बॉडी के ऊपर भाग में धीरे धीरे आएगा और ये आपको ऑर्थोपेडिक ऑर्थोस्टैटिक जो हाइपोटेंशन है ये होगा ही नहीं, ये कम हो जाएगा। तो ये टिप फॉलो करके देखिए। तो मैंने आपको बता दिया कि क्यों होता है और इसका इलाज क्या है। जो भी इंफॉर्मेशन मैंने दी है आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको जल्दी मिल जाएंगे। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इन्फॉर्मेशन आपके साथ साझा करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।